वैसे फ्रेंड्स आपने यहाँ पे gta san andreas को इंस्टॉल किया है, डाउनलोड किया है किसी जगह से एंड ओपन करते आपको एक प्रॉब्लम आ रही है। मैं सबसे पहले आपको प्रॉब्लम दिखाई देता हूँ। जैसे कि यहाँ पे गेम मैंने इंस्टॉल किया, ओपन किया, तो यहाँ पे मुझे स्टार्टिंग डाउनलोड या यहाँ पे ये वाला एरर शो हो रहा है। अगर आपको भी सेम यही वाला एरर यहाँ पे शो हो रहा है तो आज के इस वीडियो में जानेंगे फ्रेंड्स इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन क्या है, कैसे फ्रेंड्स इस प्रॉब्लम को आप फिक्स कर सकते हो and gta san andreas को इंस्टॉल कर सकते हो। अब फ्रेंड्स ये प्रॉब्लम दो जगह पे आ सकती है, जैसे कि यहाँ पे थर्ड पार्टी कोई एप्लीकेशन आप डाउनलोड करते हैं gta san andreas का एंड वहाँ पे इंस्टॉल कर देते, या फ्रेंड्स यहाँ पे आप प्ले स्टोर में जाके वहाँ से san andreas को इंस्टॉल कर सकते हैं। दो जगह पे यहाँ पे प्रॉब्लम आ रही है, दोनों जगह से भी फ्रेंड्स आप प्रॉब्लम को कैसे फिक्स कर सकते हैं वही आज के इस वीडियो में बताने वाला। तो पहले तो फ्रेंड्स मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना आप यहाँ पे gta san andreas को कहाँ से किस जगह से डाउनलोड किया है, कमेंट में ज़रूर बताना। अब फ्रेंड्स सॉल्यूशन की बात कर लेते हैं। स्टार्टिंग मतलब फ्रेंड्स बेसिक से लेके एडवांस सॉल्यूशन तक हम बात करने वाले। अब वीडियो देखते देखते कोई भी प्रॉब्लम आती है, किसी भी जगह पे आपको प्रॉब्लम आती है, कोई भी स्टेप फॉलो करते समय प्रॉब्लम आती है, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना। वैसे कमेंट करने से पहले वीडियो को लाइक भी ज़रूर करना, टॉपिक कितना इंपॉर्टेंट है आपके लिए ये भी मुझे ज़रा पता चल जाएगा। ओके, तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं without any wasting your time. तो स्टार्टिंग बेसिक से सॉल्यूशन से स्टार्ट कर लेते हैं। पहला फ्रेंड्स यहाँ पे ये प्रॉब्लम आ रहा है एंड यहाँ पे साफ साफ बताया जा रहा है download shall please check your connection. तो यहाँ पे आपको कुछ स्टेप फॉलो करने हैं जो फ्रेंड्स यहाँ पे इंटरनेट के रिलेटेड है। तो वो क्या है, सबसे पहले यहाँ पे ही साफ साफ बताया जा रहा है। जो भी फ्रेंड्स आप डाउनलोड करना चाहते हो यहाँ पे जो डाटा, तो इसके लिए फ्रेंड्स आपको क्या करना है, जो भी आपका वाईफाई कनेक्शन है उससे ही कनेक्ट कर लेना है। अपने मोबाइल इंटरनेट कनेक्शन से वहाँ से यूज़ करेंगे फ्रेंड्स, मतलब फ्रेंड्स डाउनलोड करेंगे तो वहाँ पे आपको प्रॉब्लम आ जाएगी। मतलब फ्रेंड्स किसी भी जगह से आप वाईफाई को कनेक्ट करके वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। अच्छी स्पीड होना चाहिए, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। उस स्थिति में ये वाला एरर आपको शो नहीं होने वाला है। अब फ्रेंड्स यहाँ पे एरर शो हो रहा है तो ऐसे स्थिति में फ्रेंड्स जो वाईफाई आपने कनेक्ट किया तो वहाँ पे फ्रेंड्स गेम का जो कनेक्शन है वाईफाई का वो यहाँ पे डिसकनेक्ट हुआ होगा, तो वो पहले आपको चेक कर लेना है। वो कैसे करना है, सिंपल सा तरीका है। यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको वो भी दिखाता हूँ। तो उसके लिए फ्रेंड्स आपको गेम को क्लोज़ कर लेना है। क्लोज़ करने के बाद यहाँ पे आपको क्या करना है फ्रेंड्स, यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे मोबाइल के सेटिंग में जाना है। जैसे मोबाइल के सेटिंग में जाएंगे, यहाँ पे आएंगे, यहाँ पे आपको नीचे आ जाना है फ्रेंड्स। नीचे यहाँ पे ऐप्स के ऊपर क्लिक कर लेना है। अब यहाँ पे फ्रेंड्स ऐप मैनेजमेंट के ऊपर क्लिक करना है। अब फ्रेंड्स यहाँ पे आपको सर्च करना है जी टी या gta san andreas आ जाएगा, इसके ऊपर क्लिक करिए। अब क्लिक करते पहला यहाँ पे काम करना है कि यहाँ से आपको फोर स्टॉप पे क्लिक करके एप्लीकेशन को फोर स्टॉप करना है, वेरी इंपॉर्टेंट है। उसके बाद यहाँ पे आपको क्या करना है फ्रेंड्स, यहाँ पे नीचे ऑप्शन है जो है फ्रेंड्स डाटा यूसेज, इसके ऊपर क्लिक करना है। अब फ्रेंड्स यहाँ पे जो ऑप्शन है डिसेबल वाईफाई, ये अनेबल हुआ होगा तो यहाँ पहले इसे डिसेबल करिए। अगर फ्रेंड्स बैकग्राउंड डाटा ऑफ है तो इससे अनेबल करना है। ओके, अनेबल करने के बाद फ्रेंड्स जो भी फ्रेंड्स बाकी का इंटरनेट होता है, बैकग्राउंड में रन होता है, तो वहाँ पे गेम में काम करेगा। मतलब फ्रेंड्स गेम डाउनलोड करने में कोई प्रॉब्लम आपको नहीं आने वाली। वैसे फ्रेंड्स अभी अभी जो मैंने तरीका आपको बता दिया है वो तरीका सिर्फ जो प्ले स्टोर से गेम इंस्टॉल करते हैं तो वहाँ पे फ्रेंड्स 90% जो प्रॉब्लम है वो यहाँ पे ही सॉल्व हो जाती है डाउनलोड की। अब फ्रेंड्स जो थर्ड पार्टी मतलब किसी और जगह से यहाँ पे गेम को डाउनलोड करते हैं तो वो कैसे फ्रेंड्स यहाँ पे डाउनलोड के प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं gta san andreas के। तो वो भी फ्रेंड्स स्टार्टिंग में मैंने अभी जो तरीका बता दिया उसे अप्लाई करके चेक करिए, वाईफाई कनेक्शन को ज्वाइन करके चेक कर सकते हैं। अब उसके बाद भी फ्रेंड्स वो डाउनलोड नहीं हो रहा है, रिसोर्सेस जो भी डाटा है फ्रेंड्स, तो ऐसी स्थिति में आपको क्या करना चाहिए? तो पहला बात फ्रेंड्स यहाँ पे यही आपको चेक कर लेना है gta san andreas आपको सपोर्ट करता है आपके डिवाइस पर या नहीं। अगर सपोर्ट नहीं करता है तो वहाँ पे डाउनलोड रिसोर्सेज का आपको प्रॉब्लम आ सकता है, जहाँ पे डाउनलोड स्टार्टिंग का प्रॉब्लम आपको आ सकता है। तो इसका सिंपल सॉल्यूशन है, मोबाइल के सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद नीचे आने के बाद यहाँ पे अबाउट फ़ोन या अबाउट डिवाइस के ऊपर क्लिक करके यहाँ पे जो लेटेस्ट वर्जन जो भी फ्रेंड्स आपका एंड्रॉयड का कोई वर्जन आता है तो या अपडेट आता है तो उससे अपडेट कर लेना है। वैसे अपडेट करने के बाद भी यहाँ पे gta san andreas open करने के बाद डाउनलोड स्टार्टिंग का आपको प्रॉब्लम आता है। तो ऐसी स्थिति में आपको क्या करना है फ्रेंड्स, जो भी जिस भी जगह से आपने थर्ड पार्टी साइड से गेम को इंस्टॉल किया है तो उस जगह से फ्रेंड्स गेम को अनइंस्टॉल करना है, किसी और साइड से डाउनलोड करके चेक कर लेना है। या और एक कमाल का तरीका अप्लाई कर सकते हैं। तो वो तरीका ये फ्रेंड्स, जिसने भी gta san andreas को इंस्टॉल किया वो प्ले भी कर पा रहे हैं, तो आपको क्या करना है फ्रेंड्स, उस डाटा के साथ उस गेम को आपने फ़ोन में ट्रांसफ़र करना है। USB या किसी भी एप्लीकेशन से आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं, आपको बताने की ज़रूरत नहीं, आप ट्रांसफ़र कर लें। अब सिर्फ गेम ही ट्रांसफ़र नहीं करना है फ्रेंड्स, उसका जो सिक्स जी बी का जो भी फ्रेंड्स डाटा था वो भी आपको ट्रांसफ़र करना है। एंड एक एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है, एक्सप्लोर इस नाम का एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर पर मिल जाएगा, इसे आपको ओपन करना है। ओपन करते ही फ्रेंड्स यहाँ पे फ्रेंड्स वो जो फाइल है friends data file gta san andreas की, उसे आपको क्या करना है, एंड्रॉयड के फोल्डर पे क्लिक कर लेना है। एंड यहाँ पे आपको OBB का फोल्डर मिल जाएगा, इसे ओपन करिए एंड gta san andreas का यहाँ पे फोल्डर मिल जाएगा। तो यहाँ पे क्या करना है, इस वाले फोल्डर में फ्रेंड्स आपको जो OBB file है सिक्स जी बी की, उसे फ्रेंड्स यहाँ पे आपको डाल देना है एंड GTA open करना है। ओपन करने के बाद GTA चल जाएगा, वहाँ पे कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। फिर भी प्रॉब्लम आती है तो एक काम कर सकते हो, प्ले स्टोर में जो अपडेट है फ्रेंड्स gta SA का वो चेक कर सकते हो। इंस्टॉल करने के बाद आप किसी थर्ड पार्टी जगह से इंस्टॉल कर देते हैं तो प्ले स्टोर में गेम आपको शो हो जाता है। तो वहाँ से एक बार आपको क्या करना है, अपडेट का वेट करना है एंड अपडेट कर लेना है। अपडेट करने के बाद वहाँ से ओपन करिए फ्रेंड्स। ओपन करने के बाद यहाँ पे gta san andreas बड़ी आसान से चल जाएगा। वैसे फ्रेंड्स प्ले स्टोर में gta san andreas अगर आप सर्च करते हो एंड वहाँ पे इंस्टॉल करने के बाद भी यहाँ पे ये वाला एरर अगर आपको शो हो जाता है, ध्यान दीजिए, ये अगर एरर शो हो जाता है तो ऐसी स्थिति में फ्रेंड्स डाउनलोड स्टार्टिंग का आपको प्रॉब्लम आता है। और एक एरर फ्रेंड्स, ये वाला एरर, ये वाला एरर भी शो होता है तो ऐसी स्थिति में फ्रेंड्स आपको डाउनलोड स्टार्टिंग का वहाँ पे प्रॉब्लम आता है, रिसोर्सेज डाउनलोड करने में प्रॉब्लम आती है। तो पहला इसका आपको सोल्यूशन निकालना होगा, उसके बाद ही फ्रेंड्स आप gta san andreas को इंस्टॉल कर सकते हो एंड किसी भी थर्ड पार्टी जगह से भी आप इंस्टॉल कर देते हैं एंड उस स्थिति में आपको ये वाला एरर आ जाता है। तो फ्रेंड्स सिंपल सी बात है, यहाँ पे gta san andreas आपके फ़ोन में ही नहीं चलने वाला है। आप कुछ भी करो, कोर कोई भी तौर तरीके यूज़ करें, वहाँ पे काम नहीं करने वाला है। फिर भी एक यहाँ पे तरीका है, वो यहाँ पे तरीका ये कि यहाँ पे आपको डेवलपर से कांटेक्ट करना है, जो गेम डेवलपर है या नेटफ्लिक्स ने अभी यहाँ पे जो पार्टनर हो गए वो, तो उनसे भी फ्रेंड्स आप कांटेक्ट कर सकते हो। वहाँ पे चैट या कॉल का भी ऑप्शन दिया है, तो वहाँ से बात करेंगे तो आपका डाउट यहाँ पे क्लियर हो जाएगा। एंड वहाँ पे फ्रेंड्स जो भी प्रॉब्लम आ रही है उस प्रॉब्लम का आप स्क्रीनशॉट भेज सकते हैं या बता सकते हैं यहाँ पे ये ये प्रॉब्लम आ रहा है डाउनलोड स्टार्टिंग का। तो बाकी का तो आप सब कुछ जानते होगे, सर्च करते होगे यहाँ वहाँ पे, तो सोल्यूशन मिलता है ना, तो इस वीडियो को अभी सेव करके रख लेना एंड सोल्यूशन मिलता है ना तो इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना, जिससे हमारे जो अदर व्यूवर्स है फ्रेंड्स उनको भी पता चल जाएगा कि आपको यहाँ पे सोल्यूशन मिला है एंड वो भी थोड़ा यहाँ पे चेक करेंगे तो वहाँ पे उनकी भी प्रॉब्लम यहाँ पे सॉल्व हो सकती है। ओके, अब फ्रेंड्स जाते जाते और कोई टॉपिक चाहिए और किस टॉपिक के रिलेटेड वीडियो देखना है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो। वीडियो पर लगा तो यस वीडियो को लाइक ज़रूर करना है, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन पे क्लिक करना है। धन्यवाद फ्रेंड्स, अत्यंत आभारी वीडियो देखने के लिए। Thank you, thanks for watching this video.